हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग English Grammar में पढ़ेंगे kinds of verbs. Verb क्या होते हैं इसके बारे में ऑलरेडी मैं आपको पढ़ा चुका हूं, उसके ऊपर हमारा एक टीचिंग वीडियो है आपके पास, अगर आप भूल गए हो तो उसको एक बार रिवाइज कर लें। आज हम लोग चर्चा करेंगे kinds of verbs के, वर्ब के प्रकार। तो वर्ब दो तरह के हो गए, lexical verbs and auxiliary verbs. Auxiliary verbs को helping verbs भी बोला जाता है। यानी कि इस तरीके से क्या हो गया, there are two kinds of verbs, that is lexical verbs and auxiliary और helping verbs. अब हम लोग देखते हैं कि lexical verbs क्या हैं। Lexical verbs are ordinary verbs. Lexical verbs ordinary verbs होते हैं जिनका स्वतंत्र अर्थ होता है, इंडिपेंडेंट मीनिंग होती है इनके। ये अपने मीनिंग के लिए किसी पर डिपेंड नहीं करते ये वर्ब्स, इनके पास खुद की अपनी मीनिंग है, इसीलिए कहते हैं स्वतंत्र अर्थ है, इनके पास इंडिपेंडेंट मीनिंग है। और ये सेंटेंस में मुख्य क्रिया यानी कि main verb का काम करते हैं। सेंटेंस में lexical verbs main verb यानी कि मुख्य क्रिया का काम करते हैं, प्रधान क्रिया का काम ये करते हैं। Lexical verbs के एग्जांपल्स हो गए to go, to eat, to laugh, to run and so on. To go ordinary verb है, इसका स्वतंत्र अर्थ है अपना जाना। यह सेंटेंस में मुख्य क्रिया की तरह, main verb की तरह काम में आता है। टू ईट यह भी ऑर्डिनरी वर्ब है, इसका भी अपना इंडिपेंडेंट मीनिंग है, खाना, और यह भी सेंटेंस में main verb की तरह यूज होता है। टू लाफ ऑर्डिनरी वर्ब है, इंडिपेंडेंट मीनिंग है, स्वतंत्र अर्थ है इसका, हंसना, और सेंटेंस में main verb की तरह, मुख्य क्रिया की तरह यूज होता है। टू रन दौड़ना, स्वतंत्र अर्थ निकला, ऑर्डिनरी वर्ब है ये, और ये भी सेंटेंस में मुख्य क्रिया यानी कि main verb की तरह यूज होता है। तो जो भी वर्ब ऑर्डिनरी हो, जिसका स्वतंत्र अर्थ इंडिपेंडेंट मीनिंग निकलता हो, वो अपना अर्थ देने के लिए किसी भी दूसरे तीसरे वर्ड पर निर्भर नहीं करता हो, जो सेंटेंस में मुख्य क्रिया, प्रधान क्रिया यानी कि main verb की तरह काम करता हो, वो lexical verb होता है।
lexical verb की एक और पहचान होती है कि इसके फाइव फॉर्म्स होते हैं। जब ये सेंटेंस में lexical verb यूज होता है तो इसके फाइव फॉर्म्स बनते हैं। ये फाइव फॉर्म्स क्या क्या बन रहे हैं? V one, V two, V three, V four, V five, five forms. V one verb का फर्स्ट फॉर्म, we to verb का second form, V three verb का थर्ड फॉर्म, वी फोर वर्ब का फोर्थ फॉर्म, जो कि वर्ब का आईएनजी फॉर्म भी होता है। वी फोर कैसे बनता है? वी वन में यानी कि वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी ऐड करने से बनता है। वी फाइव जो होता है ये कैसे बनता है? वी वन में एस और ई एस ऐड करने से बनता है। वी वन में ही एस और ई एस ऐड करने से वी फाइव बनता है। तो lexical verbs के फॉर्म्स भी होते हैं। तो एक बार फिर से lexical verb को हम कैसे पहचानेंगे? जो वर्ब ऑर्डिनरी वर्ब हो, जो वर्ब इंडिपेंडेंट मीनिंग रखता हो, स्वतंत्र अर्थ रखता हो, अपना अर्थ स्पष्ट करने के लिए, अपना अर्थ देने के लिए वो किसी भी दूसरे तीसरे वर्ड पर डिपेंड नहीं करता हो, निर्भर नहीं करता हो, जो वाक्य में सेंटेंस में मुख्य क्रिया की तरह, प्रधान क्रिया की तरह, main verb की तरह काम करता हो और जिसका फॉर्म संभव है, जिसके फॉर्म्स बनाए जा सकते हैं। फाइव फॉर्म्स, फाइव फॉर्म्स जिसके बनाए जा सकते हैं, first form, second form, third form, fourth form and fifth form. तो वो होता है lexical verb. अभी हमने इन सबका आपको ये बताया कि ये जो एग्जाम्पल्स हमने लिए हैं कैसे ऑर्डिनरी verbs हैं, इनका स्वतंत्र मीनिंग है, स्वतंत्र अर्थ है, मुख्य क्रिया की तरह काम करते हैं। अब इनके फॉर्म्स की भी चर्चा कर लें तो गो से go, went, gone, first form, second form, third form. अब फोर्थ फॉर्म कैसे बनेगा? फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी जोड़ने से, तो आप गो हो गया, फर्स्ट फॉर्म आईएनजी जोड़ दिया, गोइंग हो गया ना। फिफ्थ फॉर्म एस और ईएस जोड़ने से, तो इसमें ईएस लगेगा तो ये हो जाएगा गोज। अब एस कहाँ लगता है, एस कहाँ लगता है, ये आपको ऑलरेडी पहले मैं पढ़ा चुका हूं, फिर आगे जरूरत पड़ेगी तो मैं रिवाइज करवा दूंगा। तो go, went, gone, going, goes हो गए ना फाइव फॉर्म्स। इसी तरह ईट का eat, ate, eaten, eating, eats. Laugh का laugh, laughed, laughed, laughing, laughs. Run का run, ran, run, running, runs. बन रहे फाइव फॉर्म्स। तो जिसके बने वही lexical, lexical verbs हैं।
अब जरा इनके यूजेस के एग्जांपल देख लेते हैं। राम ईट्स अ मैंगो, ये रहा eats lexical verb. Ram is eating a mango, eating a lexical verb हो गया। Ram has eaten a mango, eaten lexical verb है। Ram ate a mango, ate lexical verb हो गया। Ram is about to eat a mango, lexical verb हो गया। ये सारे lexical verb हैं, यानी कि चाहे वो अपने फर्स्ट फॉर्म में सेंटेंस में आए, सेकंड फॉर्म में आए, थर्ड फॉर्म में आए, फोर्थ फॉर्म में आए, फिफ्थ फॉर्म में आए, वो lexical verb ही कहलाएगा। तो ये है lexical verbs। अब हम बात करते हैं auxiliary verbs, जिसको कि helping verbs भी कहते हैं। Auxiliary verbs को helping verbs भी कहते हैं। क्या है ये? टेंस, मूड, वॉइस, एक्सप्रेशंस के निर्माण में lexical verbs की मदद करती हैं ये वर्ब्स। ये जो क्रियाएं होती हैं helping verbs, सहायक क्रियाएं, नाम ही है ना हेल्पिंग, हेल्प करने वाली, मदद करने वाली वर्ब्स, क्रियाएं। helping verbs मदद करने वाली क्रियाएं, सहायता करने वाली क्रियाएं, इसलिए इनको हिंदी में सहायक क्रियाएं भी कहते हैं। तो auxiliary verbs या helping verbs, तो जैसे नाम सजेस्ट किया वैसा ही इसका काम है, यानी कि ये main verb, main verb मतलब ये जो lexical verb है इसकी मदद करते हैं। किस लिए? टेंस फॉर्म करने के लिए, मूड का फॉर्मेशन करने के लिए, वॉइस का फॉर्मेशन करने के लिए, या किसी एक्सप्रेशन को फॉर्म करने के लिए। इनमें से किसी भी चीज को अगर फॉर्म करना है, टेंस, मूड, वॉइस, एक्सप्रेशंस, तो इन सब के निर्माण में, इन सब के फॉर्मेशन में lexical verb अकेले कुछ नहीं कर सकता। lexical verb को मदद आपकी जरूरत है। यहां कहा था स्वतंत्र अर्थ, अर्थ के लिए मदद नहीं चाहिए, इनके पास अपना स्वतंत्र अर्थ है, इंडिपेंडेंट मीनिंग है, उसके लिए मदद नहीं चाहिए। मदद चाहिए टेंस फॉर्म करने के लिए, मदद चाहिए मूड फॉर्म करने के लिए, मदद चाहिए वॉइस फॉर्म करने के लिए, मदद चाहिए एक्सप्रेशंस को फॉर्म आउट करने के लिए, इसके लिए मदद चाहिए। और इन सभी चीजों में helping verb, lexical verb या main verb की मदद करता है। यानी कि जो वर्ब lexical verb या main verb की मदद करे टेंस, मूड, वॉइस या एक्सप्रेशंस के निर्माण में, वही कहलाता है auxiliary verb या फिर helping verb।
अब जरा दोनों की तुलना कर लें। ये ऑर्डिनरी वर्ब्स हो गए, ये ऑर्डिनरी वर्ब्स नहीं है, ये ऑर्डिनरी वर्ब्स नहीं है, ये ऑर्डिनरी वर्ब्स हैं। इनका स्वतंत्र अर्थ है, इनका स्वतंत्र अर्थ नहीं होता, इंडिपेंडेंट मीनिंग नहीं होता, इंडिपेंडेंट मीनिंग नहीं होता। ये सेंटेंस में मुख्य क्रिया MAIN VERB की तरह काम करते हैं, ये MAIN VERB की तरह काम नहीं करते। ये जब भी करेंगे हेल्पिंग का ही काम करेंगे। देन है इनके फॉर्म्स पॉसिबल है, first form, second form, third form, fourth form, fifth form, इनके फॉर्म्स पॉसिबल नहीं है। अब देखते हैं एग्जाम्पल्स। इनके एग्जाम्पल्स में आ गए टू डू, और टू डू के फॉर्म्स होते हैं डू, डिड, डज। उसी तरह टू हैव, टू हैव के फॉर्म्स हो गए have, has, had. To be, to be के फॉर्म्स हो गए is, are, am, was, were, shall, will, be, being, been. इनके अलावा मोडाल्स होते हैं कैन, कुड, मे, माइट, आगे और भी हैं। तो ये सारे एग्जाम्पल होगा auxiliary verbs या helping verbs के। Do, did, does, have, has, had, is, are, am, was, were, shall, will, be, being, been, can, could, may, might and so on. ये सब एग्जाम्पल हो गए किसके, auxiliary या helping verbs के। अब जरा हम इनके यूजेस देखते हैं। ही इज ईटिंग, देखिए इज आया ना, ही इज ईटिंग, ये इज किसकी हेल्प कर रहा है, इस ईटिंग की हेल्प कर रहा है टेंस का फॉर्मेशन करने में। दे आर, यही है helping verb, auxiliary verb, ये हेल्प कर रहा है किसकी, ईटिंग की। They are eating. I am eating, ये एम किसकी हेल्प कर रहा है, ईटिंग की। शी वाज ईटिंग, वाज किसकी हेल्प कर रहा है, फिर इस ईटिंग की। वी वर ईटिंग, वर किसकी हेल्प कर रहा है, ईटिंग की। यानी कि यहां पर इज, यहां आर, यहां एम, यहां वाज और यहां वर, ये सब helping verbs हैं, auxiliary verbs हैं। और ये थे MAIN VERBs। ईटिंग हर जगह है, ईटिंग है MAIN VERB, उसी MAIN VERB की ये helping verbs मदद कर रहे हैं टेंस को फॉर्म करने में। जहां ये प्रेजेंट टेंस था वहीं यहां आकर के पास्ट टेंस हो गया। इज को आर में बदलते, इज को वाज में बदलते, ये प्रेजेंट से पास्ट टेंस हो गया। आर को वर में बदलते प्रेजेंट से ये पास्ट हो गया।
है ना। ओके, तो यहां तक हम लोगों के बात क्लियर हो गई, lexical verbs क्या हैं, auxiliary और helping verbs क्या हैं। पर हर जगह कुछ ना कुछ अपवाद होते हैं। अभी नियम बता रहा था तो कुछ उसमें अपवाद भी है जहां पर ये नियम लागू नहीं होते। क्या अपवाद है? कुछ auxiliary verbs ऐसे हैं जिनका प्रयोग lexical verbs की तरह भी होता है। कुछ auxiliary verbs, इसमें से कुछ auxiliary verbs, helping verbs ऐसे हैं जिनका यूज, जिनका प्रयोग lexical verbs की तरह यानी कि main verbs की तरह भी होता है। कौन कौन से ऐसे हैं, कुछ एग्जांपल्स देख लें। Do, is, are, am, was, were, have, has, had, be, need, dare and so on. ये सब वो auxiliary verbs हैं जो auxiliary verb, helping verb का काम तो करते ही हैं, पर जरूरत पड़ने पर यह सेंटेंस में main verb की तरह, lexical verbs की तरह भी काम करते हैं। For example, I am a teacher, am, यहां देखिए I am eating, I am a teacher. यहां एम जो था main verb ईटिंग की हेल्प कर रहा था टेंस के फॉर्मेशन में। यहां पर एम किसी भी की मदद नहीं कर रहा है ये, इसके बाद कोई भी और वर्ब नहीं है, यह अकेले खड़ा है, यानी कि अभी इंडिपेंडेंट हो गया, lexical verb की तरह काम करके बोल रहा है I am a teacher, I am आ गया। उसी तरह you are a student, are, he has a car, he has a car, they have a bus, they have a bus, have, am, are, has, have, ये सब यहां पर अब बिल्कुल lexical verb की तरह, main verb की तरह काम कर रहे हैं। तो अब आपको बात समझ में आ गई होगी, यानी कि जब ये कैसे पता चलेगा कि main verb का काम कर रहे हैं, lexical verb का काम कर रहे हैं, उनके बाद अपने आप ही कोई और वर्ब नहीं आएगा, lexical verb का कोई और वर्ब आएगा ही नहीं आएगा, ना तो फर्स्ट फॉर्म में, ना सेकंड फॉर्म में, ना थर्ड फॉर्म में, ना फोर्थ फॉर्म में, ना फिफ्थ फॉर्म में, किसी भी फॉर्म में कोई भी lexical फॉर्म वर्ब नहीं आएगा, कोई भी main verb नहीं आएगा, ये अकेले रहेंगे। जब ये अकेले हैं तो समझिए कि ये helping verb होने के बावजूद भी यहाँ पर इस सेंटेंस में main verb का काम कर रहे हैं, lexical verb का काम कर रहे हैं।
तो अब हम लोग आज यहां पर कंप्लीट किए lexical verb, auxiliary verbs यानी कि kinds of verbs के बारे में। नेक्स्ट क्लास में हम लोग पढ़ेंगे kinds of auxiliary verbs. ये जो auxiliary verbs और helping verbs हैं, इनके भी काइंड्स हैं, इनके भी टाइप्स हैं, इसको नेक्स्ट क्लास में हम लोग स्टडी करेंगे। Thank you.